नमस्कार दोस्तों, मैं NewsClick से अजय कुमार। पिछले दो दिनों से दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में पत्रकारों के साथ नाइंसाफ़ी पर बहस चल रही थी। बहुत सारे वक्ताओं ने अपने बातचीत रखी और सारे वक्ताओं के बातचीत को पढ़कर ये लगा कि नाइंसाफ़ी जैसा कोई शब्द नहीं है, लेकिन नाइंसाफ़ी के भीतर इतनी परतें हैं जिन परतों को देखा जाए तो रोना सा आता है उनके हिम्मत के लिए। कुछ नाइंसाफ़ियाँ ऐसी होती हैं कि एक पत्रकार को जीवन भर ऐसा काम करना पड़ता है जैसा वो काम करना नहीं चाहता है। कुछ नाइंसाफ़ियाँ ऐसी होती है कि एक पत्रकार को जीवन भर अपना जीवन चलाने के लिए सत्ता से गठजोड़ करना पड़ता है। कुछ नाइंसाफ़ियाँ ऐसी होती हैं जहाँ पर एक पत्रकार अपने ज़मीर को बेचना नहीं चाहता है और इसका खामियाजा उसे ये भुगतना पड़ता है कि उसे ट्रक से कुचल दिया जाता है। इन सारी बहसों में सबसे वरिष्ठ पत्रकार आनंद स्वरूप वर्मा, जो कि इस समय समकालीन और तीसरी दुनिया में पत्रकार भी हैं, एक भीष्म पितामह के तौर पर काम कर रहे थे। तो अंत में इन्होंने जो प्रस्ताव रखा, उन प्रस्ताव को लेकर मैं कुछ इनसे बात करता हूँ। तो सर, जो अंतिम बातचीत हुई जिसमें पुण्य प्रसून वाजपेयी ने कहा कि हमारा देश, हमारे देश में ना ही संविधान है, ना ही कोई कानून है, बल्कि वो एक बिजनेस मॉडल पे चल रहा है। इस बात को आप कैसे देखते हैं?
नहीं, हमारे देश, मैं यह नहीं मानता कि हमारे देश में संविधान नहीं है। सारी लड़ाई इसमें यह है कि यह जो संविधान है, यानी एक संविधान है, इस संविधान को ही ये खत्म करना चाहते हैं। अभी जो मौजूदा सरकार है, मौजूदा निज़ाम जो सत्ता में है, वो इस संविधान को ख़त्म करके और एक ऐसा संविधान लाना चाहते हैं जिसको मोटे शब्दों में एक मनुवादी संविधान कहा जाता है। हम्म, यानी जो इस समाज को बिल्कुल पीछे ले जाए। हम अभी तक जो आगे बढ़ रहे थे उस पर एक ब्रेक लग जाए और हम पीछे की तरफ जाएं सामाजिक स्तर पर हर मामले में। तो विरोध जो हो रहा है वो तो आज इस संविधान के रक्षा की बात चल रही है।
लेकिन सर एक बात देखिए, अगर पुण्य प्रसून वाजपेयी की हम बात लें कि बिजनेस मॉडल हमारे हर प्रतिष्ठान में, उन क्या कहते हैं कि पत्रकारिता का ही प्रतिष्ठान ना हो, हर प्रतिष्ठान में स्थिति एक ऐसी है कि एक दो लोग हैं जिनके बलबूते लगता है कि वो लोग उसमें जिंदा हैं, अन्यथा सारे के सारे लोग एक मजदूर की तौर पे जिनको वो भी वेतन नहीं दिया जाता जिससे उनकी गरिमापूर्ण जीवन चल पाए। वैसी स्थिति में क्या आपको लगता है कि मतलब हम मान के चलें कि हमारी संरचनाओं में, हमारी सामाजिक संरचनाओं में कोई दिक्कत नहीं है, हम केवल राजनीति पर प्रश्न करें?
नहीं, पूरे समाज का जो कॉरपोरेटाइजेशन हुआ है, आप जो सवाल उठा रहे हैं उसके पीछे कारण ये है कि आप आज संसद में देखिए, सांसदों की संख्या देखिए कि कि अब से जो पहली संसद, इससे पहले वाली जो संसद थी, उससे पहले वाली जो लोकसभा थी, इन तीनों लोकसभाओं में देखिए लगातार करोड़पति और अरबपति सांसदों की संख्या में वृद्धि होती गई है। इसका मतलब सत्ता पर पूंजी का शिकंजा कसता गया है, ठीक है। तो अगर सत्ता पर पूंजी का शिकंजा मजबूत होता गया है तो वह संसद कानून किसके लिए बनाएगी? क्योंकि कानून बनाने वाले तो वही लोग हैं ना। तो इस तरह से धीरे धीरे समाज के हर क्षेत्र पर, जिसमें मीडिया भी आता है, पूंजी और कॉरपोरेट, इसका शिकंजा कसता चला गया है। और अनफॉर्चुनेटली आज हम क्यों लड़ाई लड़ रहे हैं मीडिया को लेकर के? क्योंकि मीडिया भी पूरी तरह से मीडिया का कारपोरेटाइजेशन हो गया है। और अनफॉर्चुनेटली वे पत्रकार जो जनता के पक्ष में जिनको आवाज़ उठानी चाहिए थी, वो आज किनारे कर दिए गए हैं और जो पूंजीपतियों के चहेते पत्रकार हैं उन्हीं की आवाज़ सुनाई दे रही है। इसलिए सारी लड़ाई है।
एक मैं आपको उदाहरण के साथ अगर सवाल पूछूँ, अगर मैं एक पत्रकार हूँ और मैंने देखा कि लोकसभा चुनाव में इतनी ज़्यादा संपत्ति के बाद एक व्यक्ति चुनकर आता है, इतने ज़्यादा पैसा उसने खर्च किया और मुझे लगता है कि चुनाव की वैधता ही खत्म हो गई, जो सौ करोड़ रुपए खर्च करके या इतनी ज़्यादा जिसकी संपत्ति है, इतनी ज़्यादा संपत्ति के बाद वो खर्च करके आगे बढ़ा और वो हमारा प्रतिनिधित्व करेगा। और मैंने सोचा कि नहीं, अब मैं प्रतिनिधित्व के मसले पर नहीं बोलूँगा एक पत्रकार के तौर पे, मैं ज़मीन के मसले बोलूँगा। मैं बोलूँगा कि भाई सड़क सही नहीं है, स्कूल में टीचर नहीं आ रहे हैं, लोगों को रोजगार नहीं मिल रहे हैं, बिजली कंपनियाँ अधिक बिल लेके चली जा रही हैं, या एक दुकान में जो काम करने वाला मजदूर है उसे दिन की सही आय नहीं मिल रही है। तो ऐसी जो बातें हैं हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया से गायब हैं। हमारी ज़्यादातर बहसें केवल कांग्रेस और भाजपा भाजपा तक सीमित है। तो क्या आपको लगता है कि हम पत्रकारिता कर रहे हैं या हम या हम उसी अनवैलिड चीज़ को लेजिटिमाइज करने की कोशिश कर रहे हैं?
नहीं, बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं कि हम हम जो सरोकार वाले सवाल हैं वे हाशिए पर डाल दिए गए हैं। तो ये भी किसके द्वारा किया जा रहा है? आज आप एक पत्रकार की हैसियत से अगर आप कोई ऐसी रिपोर्ट तैयार करते हैं जिसमें उन लोगों की पीड़ा का विवरण है, का चित्रण है, तो क्या आज कोई कारपोरेट हाउस से संचालित मीडिया, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, आपकी इस रिपोर्ट को प्रकाशित करेगा? आज अगर गौतम नौलखा जैसे पत्रकार जेल में हैं, जेल में ही हैं, एक तरह से नज़रबंद हैं या जेल में हैं, तो किस लिए हैं? क्योंकि जिन तबकों की बात आप कर रहे थे उन्हीं तबकों की तो आवाज़ वो उठाना चाहते थे।
और वो भी लिमिटेड जगहें रह गई हैं ना। अगर वो ईपीडब्ल्यू के अलावा और कहीं उनकी रिपोर्ट छप भी नहीं सकती। इसलिए कि जैसे मैं, मेरा उदाहरण लीजिए, मैं तो लिखता रहा हूँ लगातार, वर्षों तक मैंने लिखा है, नियमित तौर पर जो, जिसको मेन स्ट्रीम अखबार कहते हैं उसमें, लेकिन आज मैं नहीं लिख सकता, क्योंकि जिन मुद्दों पर मैं लिखना चाहता हूँ वे उनके सरोकार में है ही नहीं है, वे उसे छापेंगे ही नहीं। तो आप जो कह रहे हैं कि सारा विमर्श जो है, सारा डिस्कोर्स राजनीति पर और पॉलिटिकल पार्टीज पर हो गया है, ये तो वो चाहते हैं, हम नहीं चाहते। हमारा एजेंडा ये नहीं है, ये उनका एजेंडा है कि सारा डिस्कोर्स इसी पर केंद्रित हो जाए कि यह पार्टी सही है या यह पार्टी सही है। हमारे सरोकार जो हैं वे लोग हैं जो हाशिए पर पड़े हुए हैं या और लगातार हाशिए की तरफ डाले जा रहे हैं।
एक सवाल और उठता है कि हम अक्सर कहते हैं कि पत्रकार अपनी दायित्व को खुद समझे तो वो सही तरीके से काम कर सकता है, या पत्रकार खुद संतुलित होकर काम करे तो वो सब कुछ कर सकता है। लेकिन जो पत्रकारिता से जुड़ी संस्थाएँ हैं, संस्थानात्मक जो कार्रवाई है जिसको इंस्टीट्यूशनल एक्शन कहते हैं, क्या आपको लगता है कि वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई हैं, वो उसकी तरफ ध्यान नहीं देती हैं, ना उसके आर्थिक पहलू पर ध्यान देती हैं, ना वो कभी किसी मसले में फंसता है तो उस पर ध्यान देती हैं? तो ये जो एक बिरादरी है, वहाँ पे एक व्यक्ति स्वतंत्र होकर काम कर रहा है, मतलब उसको समूह के रूप में कोई देखने वाला नहीं है।
तो ये तो आपने यहाँ दो दिन की बैठक में भी आपको ये जानकारी मिली होगी तमाम वक्ताओं से कि किस तरह से जितनी भी मीडिया से संबंधित संस्थाएँ रही हैं, मीडिया से संबंधित ट्रेड यूनियन संगठन रहे हैं या पत्रकारों के संगठन, चाहे वो डी यू जो हो, I F W J हो, एन यू जो है, जितनी भी संस्थाएँ थीं आज सारी खत्म हो गई हैं, कोई संस्था है ही नहीं है। प्रेस काउंसिल की हालत देख लीजिए, एडिटर्स गिल्ड की हालत देख लीजिए, सारे लोग बात इस पर किए ही हैं। और
तो इस, इसका समाधान मतलब क्या आपको लगता है?
निश्चित तौर पर इसका समाधान यही है, यह जो बैठक अभी हुई थी, जो मैं आयोजकों में से एक था, और हम लोगों ने भी यह उम्मीद नहीं की थी कि इतना बड़ा रिस्पांस मिलेगा। हम्म, हमारे स्पीकर्स की तो बात ही छोड़िए, स्पीकर्स जो हम बुलाए थे वो हंड्रेड परसेंट थे, जबकि आमतौर पर स्पीकर्स का चयन करते समय यह सोचा जाता है कि चलो पांच नाम रखें तो तीन तो आ ही जाएंगे, लेकिन हंड्रेड परसेंट स्पीकर्स भी थे और जो पार्टिसिपेंट्स थे, जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कितनी दूर दूर से एक तरह से पूरा एक अखिल भारतीय चरित्र था यहाँ की जो गैदरिंग थी। तो इसका मतलब कि जनता के अंदर एक ज़बरदस्त बेचैनी है, हुँ? और यह बेचैनी है, इसको एक चैनलाइज करने की ज़रूरत है। और यही सोच करके हम लोगों ने फॉलोअप के रूप में अभी जो थोड़ी देर पहले जो प्रस्ताव पढ़ा गया, वो एक फॉलोअप प्रोग्राम कैसे लिया जाए, क्या कोई इसको संस्थाबद्ध रूप दिया जाए या अलग-अलग राज्यों में सेमिनार्स और मीटिंग्स किए जाएँ ताकि लोग एकजुट हों और उसके बाद फिर इसको कोई व्यवस्थित रूप दिया जाए। सच बोलने में बहुत बड़ा जोखिम होता है, इसमें कोई शक नहीं। आज कल जितने भी फ़र्स्ट सेशन में जो दोनों वक्ता थे और जो संचालन कर रहे थे, सबने ये कहा, जिससे ये साबित हो रहा था कि आज लड़ाई सच और झूठ की ही चल रही है। झूठ के खिलाफ कैसे सच को सामने लाया जाए, यही सारी लड़ाई चल रही है। और इसमें हमने वही जॉर्ज ऑरवेल का एक कोटेशन रखा था कि in the times of universal deceit telling the truth is a revolutionary act. अर्थात जिस समय सारी दुनिया में धोखाधड़ी का साम्राज्य हो, सच बोलना ही एक क्रांतिकारी कर्म है। तो जब क्रांतिकारी कर्म की बात आती है कि हम कौन सा रिवोल्यूशन करें, यही सबसे बड़ा रिवोल्यूशन है कि आप सच के साथ खड़े हों और सच बोलें अपने रिपोर्ट्स में, अपने भाषणों में, लोगों से बातचीत करने में सच को रखें।
शुक्रिया। ये थे हमारे वरिष्ठ पत्रकार आनंद स्वरूप वर्मा। जाते जाते फिर से आप सुनिए कि इस दुनिया का सबसे सार्थक काम है कि आप हिम्मत जुटाइए। आप पत्रकार ना हो तब भी एक व्यक्ति के तौर पर सच बोलकर देखिए, दुनिया बदल जाएगी। शुक्रिया।